हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Education With Sahil। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा Delhi Police Constable Exam के लिए बेस्ट बुक्स आपको बताऊंगा कि आपको GK, reasoning, numerical ability and computer की आपको कौन सी बुक्स लेनी चाहिए जिससे आपका इसमें आसानी से एग्ज़ाम क्लियर हो सके, अच्छा स्कोर आपका आ सके एंड आपका सिलेक्शन Delhi Police Constable में हो सके। तो वीडियो को एंड तक देखते रहें, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा कि आपका कितने नंबर आने पे आपका एग्ज़ाम निकल सकता है, फाइनली आपका कैसे सिलेक्शन हो सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। अगर आप लोग भी Delhi Police Constable की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो देखिए इस एग्ज़ाम में टोटल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे हंड्रेड क्वेश्चन, ठीक, हंड्रेड मार्क के होंगे, ठीक, यानी कि एक क्वेश्चंस एक नंबर का होगा, ठीक। हम इसमें जान लेते हैं कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आएंगे, ठीक। देखिए पहला जो पार्ट ए हमारा है general knowledge and current affair, ठीक, इसमें मिक्स है। टोटल आपके जो जीके एंड सीए, ठीक, जीके सीए से आपके टोटल क्वेश्चंस आएंगे फिफ्टी क्वेश्चंस। इसमें से लगभग मान के चलिए टेन क्वेश्चंस आपके सीए से आएंगे, ठीक, करंट अफेयर से क्वेश्चन आएंगे और जो बाकी क्वेश्चंस रहेंगे फोर्टी क्वेश्चंस आपके जीके से रहेंगे। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, स्पोर्ट ये सब हो गए, पॉलिटी हो गई, तो इससे आपके फोर्टी क्वेश्चंस रहेंगे। दस क्वेश्चंस तो आपके करंट अफेयर के बिल्कुल रहेंगे। अब बात यहाँ पे आती है कि आपको इसकी बुक्स कौन सी लेनी चाहिए। तो देखिए मैं जीके की अभी बात कर रहा हूँ। तो जीके अगर आप लोग लूसेंट पढ़ रहे थे, पढ़ रहे हैं या आप लोगों के पास नहीं है तो अभी भी आप लोग ले सकते हैं, अभी भी आप लोगों के पास टाइम है। लूसेंट की बुक आप लोग ले लीजिए, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों लीजिए, ठीक। सब्जेक्टिव को आप पढ़िए, उसके बाद आपका जैसे चैप्टर ख़त्म हो जाता है, जो भी चैप्टर आप लोग ख़त्म कर लेते हैं तो उसके बाद आप लोग ऑब्जेक्टिव बुक में आप लोग अपनी प्रैक्टिस करें, ठीक। तो लूसेंट आप लोग ले लीजिए, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों बुक्स आप लोग ले लीजिए। अगर आप लोग इन दो बुक को अच्छे से रीड कर लेते हैं तो आप लोग अच्छा स्कोर इसमें से कर सकते हैं, ठीक। टोटल पचास नंबर के रहेंगे, पचास क्वेश्चन, ठीक। इसमें कोई यानी कि सेक्शन वाला टाइम नहीं कि जीके में आपको इतना टाइम दिया जा रहा है, जैसे बैंकिंग सेक्टर में होता है कि जीके में थर्टी मिनट दिया जाएगा, रीजनिंग में ट्वेंटी मिनट दिया जाएगा, तो इसमें कोई भी नहीं, आप लोग चाहे जैसे आपको कर सकते हैं आपकी मर्जी के हिसाब से, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करते हैं रीजनिंग, ठीक। रीजनिंग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ट्वेंटी फाइव मार्क के, ठीक। इसकी हम बुक्स की बात करें कि रीजनिंग में सबसे बेस्ट बुक कौन सी हो जो कि आप लोग इस एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो देखिए रीजनिंग अगर आप लोग कोई बुक्स लगा रहे हैं कोई भी हो, अगर उसमें टाइप वाइज प्रैक्टिस करने के क्वेश्चंस अच्छे से दिए हैं तो आप लोग उसको यूजफुल कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप लोग बुक्स लेने की सोच रहे हैं तो मेरे हिसाब से आप लोग बुक्स ले लीजिए मास्टर अरिहंत की, ठीक। एक मास्टर अरिहंत की आती है, करीब चार सौ रुपये की आती है वो बुक, उसको आप लोग ले लीजिए। उससे आप लोग कई एग्ज़ाम भी क्रैक कर सकते हैं, जैसे सी सेट हो गया, बैंकिंग लेवल का भी उसमें क्वेश्चन दिया रहता है। तो अगर आप लोग उसको पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा मोटी बुक्स रहती है हालांकि, अगर आप लोग अच्छे से उसे पढ़ लेते हैं तो आप लोग इसमें आसानी से एग्ज़ाम को क्रैक कर लेंगे। इस एग्ज़ाम को आप लोग 25 में से 20 प्लस तो आप लोग स्कोर आसानी से ला सकेंगे, अगर आप लोग अच्छे से उसको दो बार रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस इतने हैं कि प्रैक्टिस करने के लिए इतने क्वेश्चंस हैं कि आपके दिमाग में ऐसा फीड हो जाएगा, सॉल्व करते करते आपसे कभी भूल ही नहीं सकता है। बस आपको डेली प्रैक्टिस करना है वो बुक से, ठीक। तो रीजनिंग की आप लोग अगर लेने की सोच रहे हैं तो मास्टर अरिहंत की बुक ले लीजिए। उसके बाद हम लोग बात करते हैं न्यूमेरिकल एबिलिटी, मैथ की बात करते हैं, ठीक, पार्ट सी में, जो कि मैथ के आपके 15 क्वेश्चंस आएंगे एंड 50 मार्क्स के। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं कौन सी बुक आपको लेनी चाहिए। तो देखिए मैथ की जैसे आपके पास कोई भी बुक हो, अगर उसमें आपका टाइप वाइज क्वेश्चंस दिया हो, टाइप वन टाइप टू जैसे भी दिया हो, उसमें टाइप वाइज क्वेश्चन अगर दिया हो, जैसे मैं एक दो बुक बता रहा हूँ उसमें टाइप वाइज क्वेश्चन दिए रहते हैं, जैसे आपकी किरण की आती है एंड एस डी यादव की आती है, तो मैं आप लोगों को जो सजेस्ट कर रहा हूँ बुक, आप लोग एस डी यादव की ले सकते हैं। किरण की क्यों नहीं सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि वो जो बुक है वो सीजीएल लेवल की होती है, ठीक है, बड़े एग्जाम के लिए होती है, एसएससी के लेवल की होती है वो बुक, तो थोड़ा मोटी भी होती है, आप लोग उसको पढ़ भी नहीं पाएंगे क्योंकि टाइम आप लोगों के पास नहीं है। तो अगर आप लोगों के पास बुक्स नहीं है तो आप लोग एस डी यादव की बुक ले सकते हैं, ठीक। एस डी यादव की ये करीब ढाई सौ रुपये की आती है, ये बुक आप लोग ले सकते हैं, ठीक। अगर आप लोगों को बुक लेने में दिक्कत हो रही है, प्रिंट देखने में क्या कैसे करना है, कौन सी लेनी है, तो नीचे मेरा Whatsapp नंबर है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, बुक के बारे में आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक। तो आप लोग एस डी यादव की ले लीजिए, इसमें टाइप वाइज क्वेश्चन सारे दिए गए हैं। अगर आप लोगों की मैथ वीक भी है हल्का फुल्का, तो आप लोगों की इसमें टाइप वाइज क्वेश्चन दिए हैं, आपकी मैथ भी स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक। तो आप लोग एस डी यादव की बुक लीजिए, अगर आप लोग उससे अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आप लोग टेन प्लस स्कोर आसानी से कर लेंगे, ठीक। अब हम बात करते हैं कंप्यूटर पार्ट डी। तो देखिए जो आपके कंप्यूटर से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपके computer fundamentals and M S Excel रहेगा, एम एस वर्ड रहेगा, communication, internet, W W and web browser E T C. तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे बुक्स पे नहीं बात करेंगे, मैं बात करना चाहता हूँ जैसे आप लोग कोई कंप्यूटर कोर्स किए हैं, D C A, A D C A अभी हाल फिलहाल में किए हैं, नोट्स आपके पास कंप्यूटर की है, तो आप लोगों के पास नोट्स वो होगी, तो कुछ ना कुछ तो आप लोग जानते ही होंगे, ठीक, क्योंकि 10 क्वेश्चंस आ रहे हैं और ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। अगर आप लोग कंप्यूटर में थोड़ा आप लोगों को जानकारी है या कंप्यूटर का कोई कोर्स किए हैं तो आप लोगों को कोई बुक्स लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसी लेवल से आपके क्वेश्चंस आएंगे। इसमें दिया भी गया हुआ है कि आप लोग देख सकते हैं एम एस एक्सेल और एम एस वर्ड, ठीक। अगर आप लोग कोई कोर्स किए हैं तो आप लोगों को आसानी से इसमें क्वेश्चंस मिल जाएंगे उसी में से, ठीक, क्योंकि सारे क्वेश्चंस वैसे ही रहते हैं। अगर आप लोग लेनी भी है तो आप लोग मार्केट में जाके अरिहंत की एक आती है, पतली सी बुक आती है कंप्यूटर की, आप लोग ले लीजिए। इसमें आप लोग सिलेबस मैच कर लीजिएगा। आप लोग मार्केट में जाइए, आप लोग सिलेबस देख के आप लोग मैच करिएगा कि कौन कौन से चैप्टर हैं। ज़्यादा मोटी लेने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक। बुक ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करिएगा पतली, जिससे आपको रिवीजन करने में आसानी हो, ठीक। तो ये थी बुक्स के बारे में। आपको टोटल टाइम इस एग्ज़ाम में दिया जाएगा 90 मिनट, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है। प्रैक्टिस के लिए आपको मैं बुक बता दूं, आप लोग प्रैक्टिस के लिए एक प्लेटफॉर्म की बुक आती है। ये क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस दिए रहते हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए रहते हैं, उसके बाद जो इसमें का सॉल्व सोल्यूशन अच्छे से दिया रहता है, ठीक। हर क्वेश्चंस का सोल्यूशन इसमें बाद में दिया रहता हुआ है, आप लोग आसानी से समझ सकते हैं इसमें, ठीक। अदरवाइज भी कोई आप लोग प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं। सबसे पहले तो आप लोग प्रीवियस पेपर लीजिए, ठीक, प्रीवियस पेपर लीजिए। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप लोग प्रीवियस लीजिए, उसमें से आप लोग देखिए किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, आप लोग फिर उस सेक्शन को आप लोग देखिए, अपना स्ट्रॉन्ग करिए। जितने आपके पोर्शन गलत हों, जैसे मैथ में आपके ज़्यादा क्वेश्चंस गलत हो रहे हों तो आप लोग मैथ में ज़्यादा फोकस करें, रीजनिंग में गलत हो रहे हैं तो थोड़ा रीजनिंग में, तो देखिए इसमें थोड़ा जीके के क्वेश्चंस ज़्यादा हैं तो आप लोग जीके में ज़्यादा फोकस करिएगा, ठीक। अगर आप लोगों को जीके में पढ़ने में इंटरेस्ट है तो आप लोग स्पीडी की भी बुक ले सकते हैं, ठीक। स्पीडी की रेलवे के लिए तैयारी के लिए वो बुक आती है, आप लोग उसे ले सकते हैं। वन लाइनर क्वेश्चंस के रूप में वो आती है, आपके सारे क्वेश्चंस उसी में से कवर हो जाते हैं, ठीक। तो ये था बुक का जानकारी। I hope कि हम लोग ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आप लोग किसी भी प्रकार की अभी डाउट है तो नीचे मेरा Whatsapp नंबर है या कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं आप हमसे जानकारी। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पे ऐसी वीडियोस लाता रहता हूं जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।